हलो गाईज मैं मनीश दिवारी क्या आप जानते हैं कि दिमाग और इंटरनेट को आपस में जोड़ने का प्रयास जारी है क्या होगा जब मनुष्य का दिमाग और इंटरनेट को आपस में जोड़ दिया जाएगा क्या इस्थिती उत्पन होगी हमारे दिमाग में उसकी क्या प्रतिक्रिया होगी कम्प्यूटर के उपर जब दिमाग और कम्प्यूटर का इंटरनेट आपस में जुड जाएंगे आज इसी पे चर्चा करेंगे मनुष्य के दिमाग को सीधे इंटरनेट से जोड़ने के प्रियास जारी है जब मनुष्य का दिमाग सीधे इंटरनेट से जुड़ जाएगा तो केवल मनुष्य के सोचने भर से हर तरह की जनकारी उसे ततकाल मिल जाएगी इस पर सोध जारी है और यह तक्निक निकट भविश्य में शम्भव भी हो सकता है इसके प्रमुख सोध करता रोबर्ट फ्रेटिस के अनुसार मानव दिमाग और इंटरनेट को जोडने के लिए नियूरान नैनो रोबोट का उपयोग किया जाएगा इस तक्निकी के विकास में सबसे बड़ी बाधा शुपर कंप्यूटर और दिमाग के बीच नियूरल नेटवर्क के जरिये डाटा का आदान परदान करना है सोध करता के अनुसार इन नैनो पार्टिकल्स को सरीर के सर्कुलेशन सिस्टम के द्वारा दिमाग तक पहुचाना सबसे बड़ी चुनवती है यह इनसानी सरीर में परत्यारोपित किया जाएगा और रियल टाइम में नेटवर्क से जुड़ सकेगा उन्होंने बताया कि यह उपकरण सरीर की तंतिकाओं को पार कर रत और दिमाग की बाधा को पार कर अपने आप दिमाग की कोशिकाओं के अंदर अस्थापिप कर सकता है यह वायरलेस उपकरण रियल टाइम में जनकारी या डेटा को एक क्लाउड अधारित सुपर कंप्यूटर और दिमाग के बीच आदान परदान करने में सच्छम करता है यूसिम वर के लिए और भीएस के इंस्च्छूट आफ मालिक्यूलर मैनुफेक्चरिंग के सुध करताओं के अनुसार तक्नीक से दिमाग को क्लाउड पर उपलब्द सारी जनकारी असानी से मिल सकेगी इस से दिमाग के सिखने की छमता और बुधिमता बढ़ेगी इस तक्नीकी से एक ग्लोबल सुपर ब्रेन भी बनाया जा सकता है जो व्यक्तिगत दिमागों के नेटवर्क और ए आई से जुड़कर शन्जुक्त बिचार बढ़ावा दे सकता है बैग्यानिक एक्सपेरिमेंट रूमन ब्रेन नेट सिस्टम का परिक्षर कर रहे है इसके जरिये क्लावड और इंसानी दिमाग के बीच डेटा एक्षेंज किया जा रहा है यानि हम कह सकते हैं कि सब कुछ ठीक ठाक रहा तो निकट भभिसे में बैग्यानिकों द्वारा दिमाग को इंटरनेट से जोडने की प्रकिरिया शंभव हो सकती है उमीद करता हूँ कि ये जनकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी फिल मिलते हैं अगले वीडियो में आप हमारे वीडियो को सस्क्राइब करें सेर करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं धन्यवाद